हलो इब्रिवन हम आपका पढ़ रहे थे वैदिक मैथमेटिक से सिरीज ओके और यह वैदिक मैथमेटिक का लेक्चर फोर है पिछले तीन लेक्चर में क्या पढ़ा हमने स्कॉार श्क्वार रूट और क्यूब रूट ठीक है और देखो अभी यह क्यूब करने के लिए हमें क बड़ा single है, ध्यान दो, किया जोरत पड़ेगा इसमें इसमें सिर्फ तुम्हें एक से दस तक का Ç्क्राइर के जोरत पड़ेगी और एक से दस तक के क्यूब की जोरत पड़ेगी उसके बाद,… उसके ऐलाव किछेट के जोरत नहीं पड़ेगी तो पिछले lecture में मैंने बोला भी था कि 1 से 10 तक का cube या दोना चाहिए अब देखो इसका use कैसे आ गया अब देखो पहले part में divide किया गया कि ऐसे number जो 1 से start होते है number start with 1 ठीक है तो उनका cube कैसे करते हैं उसको भी बताऊंगा number end with 1 जो एक से खतम होते हैं मतलब जैसे 21, 31, 41 जो 1 पे खतम होते हैं ठीक है same number जैसे 11, 11, 22, 22, 33, 33 same number और चौथा variety है तुमारा different number मतलब कोई different 34 हो गया 52 हो गया इसमें number क्या different है तो यह सारे तुमारी variety हो गई cube की तो इस lecture में इन दोनों के बारे में बताता हूँ ठीक है तो देखो number start with 1, number end with 1 दोनों का same procedure है इसलिए मैं यहाँ पे एक 15 ले लेता हूँ 15 ठीक है और एक number यहाँ पे मैं ले लेता हूँ 21 ले लेता हूँ ठीक है दोनों का procedure same है अब देखो तुमको करना है क्या होगा 15 का cube करना है तो तुमें सिर्फ और से simply 15 लिखो 15 लिख लिए अब देखो 15 लिख लिए तो यह एक को छोड़के 1 को छोड़के जो number है उसका यहाँ पे square लिखो तो 25 का square कितना हो गया 25 ठीक है अब square कर दिए और उसका cube इधर लिखो 5 का cube कितना होता 125 करना क्या रहता है तुमको कि एक को छोड़के जो जिसका भी तुमें cube करना है जो number 1 से start हो रहा है उसको लिखने के बाद जो 1 को छोड़के other number है उसका square लिखो और फिर उसका cube लिखो same procedure यहीं भी करना है देखो 1 के बगल में जो number है उसी के side सारा वर करना है जैसे 21 जैसे 21 है ना 21 का देखो 21 में ऐसे 21 लिख लो ठीक है अब यह 2 बचा 2 का यहाँ square लिखो 4 2 का cube लिखो 8 बात समझ में आई तो 1 के बगल में जो number है उसी के side सारा वर करना है same procedure है दोनों एक साथ बता रहा हो देखो 15 का cube किये cube करना है तो क्या करना पड़ेगा as it is 15 लिखो फिर जो दूसरा number उसका square लिखो फिर उसका cube लिखो ठीक अब क्या है अब simple है इन दोनों number को ऐसे ही काड़ दो ठीक है sorry यह 4 number हो गया na 1,5 अलग-अलग है तो 1 को काड़ दो और यह first और last number को ऐसे काड़ दो और यह जो बीचवाला number है पांच और 25 इसका double कर दो 5 का double 10 हो गया 25 का double 50 हो गया ठीक अब इनको add कर दो वैसे ही यहां पे भी करो first और last को cut दो और बीच वाले जो number उनका double कर दो 4 का double 8 और 2 का double 4 अब इनको add कर दो यही cube आ जाएगा इनको जोड़ दो तो 125 का यहां 5 लिखेंगे हम ठीक है 125 का 5 लिखेंगे 12 बज गया तो देखो 25, 75, 75 85 और 12 कितना हो जाएगा 27 का दो बचा तो 1 और 2 कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा यह तुम्हारा 15 का cube आ गया ठीक है देखे कितना सिंपल है क्या करना है 1 को छोड़ के जो number है उसका square लिको फिर cube लिको फिर first और last number को ऐसे छोड़ दो बीच वाले जो number बज रहा है उनका double कर दो double करने के बाद add कर दो add करने का तरीका क्या है देखे ना add करने के तरीका है unit digit लिकने के बाद add कैसे करते हैं यार वो तो पता ही होगा यहाँ पर भी देखो हमने क्या किया 1 का 21 है तो 1 के बगन में जो number होगा उसी के side में सारा वार करना है 2 का square लिक है फिर 2 का cube लिके first और last को छोड़ दी है हमने बीच वाले का double कर दिया अब इसको add करना है तो यहाँ one हो जाएगा 4,2,6 हो जाएगा ठीक है 8,4,12 को 2 लिखेंगे हाथ में आए one बचा तो one यहाँ पर add कर देंगे तो यहाँ पर nine हो जाएगा तो यह तुमारा इसका cube हो जाएगा समझ में आ रहा है तो number start with one, number end with one ऐसे करना है बाकी दो का next lecture में बताऊँगा एक और practice करवा देता हूँ माल लो कौन सा number practice करवा दूँ 17 का ले लो जैसे तुम्हे 17 का लेना है ठीक है ध्यान से देखो 17 का लेना है तो 17 हमने लिख दिया है ऐसे करके अब 17 का square लिखो 7 का square लिखना है तो 49 हो जाता है और 7 का cube लिखना है तो तुम्हारा 343 हो जाता है 7 का cube लिख दिया हमने first number और last number को छोड़ दो बीच वाला जो number है उसका double कर दो 7 का double कितना हो गया 14 और 49 का double कितना हो गया 98 अब इनको add कर दो यहां पर 3 लिख दो यहां 34 add करना पड़ेगा 34 add करना पड़ेगा तो देखो 8 इसको add करने पर कितना आजा 8,8,16,1,7,7,7,4 21 को 1 ठीक 21 को 1 हो जाएगा और तुमारा 9,4 9,4,13,13,13,16 16,2 16,2 कितना हो गया तुमारा 18 तो 18 बच जाएगा मतलब यह total add करने पर 181 आएगा तो 181 का सिर्फ 1 लिखा जाएगा 18 यहां पर add हो जाएगा ठीक, तो 18 और 4 कितना हो गया 22 हो गया, 22 और 10 कितना हो गया 32 और 32 और 7 कितना हो गया तुमारा 49 हो गया 32 और 7,49 को यहां पर 9 लिखेंगे, बचा कितना, 3 बचा 3 और 1,4 तो ऐसे करके करते हैं, ठीक है ऐसे करके add करते हैं और ऐसे करके ठीक है, तो ऐसा number जो 1 से start हो रहा है और 1 से से खतम हो रहा है तो उसका hardest process अबका फ्रोचिश के सब का से के इन सब इन में इत्पर थेम रहा रखना है तो ऐसे करते है नंबर जो rif करें और होते हैं ऊज़्टर क många का लेक्षर में बताऊंगा कि सेम नंबर को कैसे यह करते हैं और different number को कैसे करते हैं ऑकि derivative लेक्चर में इतना ही अच्छा लगाओ तो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो ठीक है नेक्स लेक्चर में पढ़ते हैं डिफरेंट और सेम नमर का ओके तो जैहिन